Hello everyone, last video में हमने Square की ट्रिक सीखी थी जो हम हर क्वेश्चन में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर भी हम square of a number ही सीखेंगे, पर ये कुछ कंडीशन के साथ, और आप माइंड में इजीली सॉल्व कर सकेंगे विदाउट पेन पेपर। जैसे हमारी जो फर्स्ट ट्रिक है वो नियर टू बेस नंबर 50 है। जैसे ये वहाँ पर यूज़ होती है जहाँ पर जो हमारा जो क्वेश्चन है वो बेस नंबर 50 के नज़दीक है। जैसे हमारे पास है 48 का Square, अब इसका बेस नंबर क्या है 50, और 50 में 2 लेस करने पर हमारे पास 48 आता है। तो इसका डिफरेंस कितना है हमारे पास, डिफरेंस आया 2। तो अब हमने करना है, अब हम इसका प्रोसेस करते हैं कि इसकी टेक्निक क्या है सॉल्व करने की। 50 का हाफ क्या आता है 25, तो हमने जो हमारा डिफरेंस आया था वो 2 लेस करके आया था। तो हम क्या करेंगे, 25 में से 2 लेस करेंगे और जो डिफरेंस आया उसको यहाँ पर हम Square कर देंगे। ठीक है, अब 25 में से 2 लेस किया, हमारे पास कितना गया 23 और 2 2 ज़ा 4, तो यहाँ पर हमारे पास 0 4 आ गया। तो हमारे पास 48 Square का आंसर क्या आ गया 2304। अब मैं कुछ और क्वेश्चंस लेती हूँ जो सिर्फ हम माइंड में करेंगे। जैसे हमारे पास क्वेश्चन है 46 का Square. अब ये किस बेस नंबर के नज़दीक है, 50 के नज़दीक है। डिफरेंस क्या आया है, 4 आया है। तो हम 20 में से 25 में से 4 लेस करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा 21, और हमारे पास डिफरेंट आया था तो 4 आया था, तो उसका Square कितना आता है 16, तो 4 4 ज़ा 16, तो 46 Square का हमारे पास आंसर आ गया 2116। और क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। जैसे हमारे पास है 52 का Square. अब ये किस बेस के नंबर के नज़दीक है, 50 के नज़दीक है, पर यहाँ पर 2 प्लस करके आया है, 50 प्लस 2। ठीक है, तो 25 में 2 ऐड किया, हमारे पास कितना आ गया 27, और डिफरेंस किया था 2, 2 का Square कितना आया 0 4, 4 आया, तो उसके आगे हमने 0 लगा दिया, तो ये बन गया हमारे पास 4। तो कितना आंसर आ गया 52 का Square 2704। अब और क्वेश्चन ले लेते हैं हम लोग, 58 का Square. अब ये कौन से बेस के नज़दीक है, 50 के, कितना ज़्यादा है, 8 डिजिट ज़्यादा है। तो हम 25 में 8 ऐड किया तो हमारे पास कितना आ गया 35, 25 में 8, सॉरी 25 में 8 ऐड करेंगे हमारे पास 33 आएगा। 25 प्लस 8 33, यस। और 8 का Square कितना आया 64, तो हमारे पास आंसर कितना आ गया 3364। कुछ और क्वेश्चंस ले लेते हैं।
जैसे कि 43 का Square, अब ये क्या है, इसका बेस नंबर तो 50 है, पर माइनस सेवन करने पर हमारे पास 43 आया है। अब हम क्या करेंगे, 25 में माइनस सेवन करेंगे तो ये हमारे पास कितना आ गया, 18 आ गया। और सेवन का Square कितना आ गया हमारे पास, 49। तो हमारे पास फोर्टीन थ्री का Square कितना आ गया, 1849। ये सम्स आप आराम से अपने माइंड में कर सकते हैं, बस थोड़ा सा आपको ट्रिक समझनी है और थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है। और एक और सम ले लेते हैं, जैसे हम फिफ्टी सिक्स का Square. अब इसका भी बेस नंबर क्या है, फिफ्टी है। अब ये क्या है, सिक्स ऐड करेंगे हम, तो ट्वेंटी फाइव में हमने सिक्स ऐड किया, ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्स कितना हो गया, थर्टी वन। और सिक्स का Square कितना आया हमारे पास, थर्टी सिक्स। तो फिफ्टी सिक्स Square हमारे पास आ गया थ्री वन थ्री सिक्स। ये तो हो गया जो बेस नंबर के नज़दीक हैं फिफ्टी। तो एक और है हमारे पास, ये हम टू डिजिट में ही यूज़ कर सकते हैं कंडीशन। ये ये है जैसे हम कंडीशन तो बाद में पहले इसको समझते हैं कि हमने इसको कैसे करना है। जैसे हमारे पास कोई क्वेश्चन है, चलो हम फोर्टी एट का Square ही ले लेते हैं। फोर्टी एट का Square ले लिया हमने यहाँ पर। मतलब कि एक और ट्रिक है जो डिफरेंट वे में हम इसको कर सकते हैं ईजिली। अब जैसे हमने क्या किया कि जैसे फोर है और एट अलग अलग इनको ले लिया। अब फोर का Square कितना होता है, सिक्सटीन, और एट का Square कितना होता है, सिक्सटी फोर। ठीक है, ये हमने इनको ऐसे लिख दिया। और फिर उसके बाद हमने क्या करना है, जो Square है टू मल्टीप्लाई एट मल्टीप्लाई फोर, तो ये कितना आ गया हमारे पास, टू एट जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर। तो हम क्या करेंगे, पीछे से एक डिजिट छोड़ देंगे, यहाँ पर छोड़ देंगे और यहाँ से हम लिखेंगे सिक्सटी फोर। उसके बाद हम इन दोनों को ऐड कर देंगे, four six plus four ten, zero one carry, six plus six twelve plus one thirteen, three one carry, two three zero four हमारा आंसर आ गया। ठीक है, अब जैसे यही हम सॉल्व कर लेते हैं, फोर्टी सिक्स का Square. अब फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, उसके बाद two multiply four multiply six, two four ज़ा एट, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट। तो हम पीछे से एक डिजिट छोड़ दिया, यहाँ पर फोर्टी एट लिख दिया। अब यहाँ पर आ गया हमारे पास six, eight plus three eleven, one, one carry हो गया, तो eleven one, one carry, two one one six. अब ये देख लो आपका टू वन वन सिक्स। ठीक है, ये ट्रिक टू टू डिजिट के Square पे भी आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम कोई और डिफरेंट नंबर लेते हैं इनके अलावा, जैसे कि हम लेते हैं एटी सेवन का Square.
एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। अब हम two multiply eight multiply seven करते हैं। टू एट ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन मल्टीप्लाई सेवन, तो हम क्लास वन का मेथड सेवन वन ज़ा सेवन, पीछे जीरो सेवेंटी और सेवन सिक्स ज़ा forty two, seventy eight forty two हमारे पास आ गया वन वन टू। तो पीछे से हमने एक डिजिट छोड़ दिया, यहाँ से लिखा वन वन टू। अब हम इनको ऐड कर लेंगे नाइन, यहाँ पर six, four plus one five और सिक्स प्लस वन सेवन, हमारे पास आंसर आ गया सेवन फाइव सिक्स नाइन। एक और हम क्वेश्चन ले लेते हैं, फोर, इसमें है क्या क्वेश्चन है, एट्टी नाइन का Square, एट, पहले हम एट का लिखेंगे सिक्सटी फोर, उसके बाद नाइन का Square नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन। अब इनको हम मल्टीप्लाई करें टू, नेक्स्ट जो हमारा स्टेप है two multiply nine multiply eight, two nine ज़ा एटीन, एटीन मल्टीप्लाई एट, वन एट ज़ा एट, जीरो लगा दे एट्टी, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, एट्टी एट सिक्सटी फोर हमारे पास आ गया वन फोर्टी फोर। तो हमने पीछे से एक डिजिट छोड़ के यहाँ पर वन फोर्टी फोर लिख दिया। अब इनको ऐड कर देंगे one, eight plus four twelve, two one carry, four plus four eight plus one nine और six plus one seven, seven nine two one हमारे पास आंसर आ गया। देखा कितने मतलब कि ट्रिक्स हैं Vedic Math के जो आप यूज़ कर सकते हैं Square of a number निकालने के लिए, और बहुत इजी है, आप माइंड में आराम से कर सकते हो, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। थोड़ा सा आपको ट्रिक को माइंड में रखने, विजुलाइज करने का हैबिट होनी चाहिए, तो आप इजीली माइंड में कर सकते हैं क्वेश्चंस को। अब हम एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, जैसे कि छोटा सा ले लेते हैं कोई, ट्वेंटी नाइन का Square ले लेते हैं। अब यहाँ पर टू का Square कितना हो गया, फोर, ठीक है, और नाइन का Square एट्टी वन। अब हम two multiply nine multiply two, two nine ज़ा एटीन, एटीन मल्टीप्लाई टू कितना हो गया, थर्टी सिक्स। पीछे से हमने एक डिजिट छोड़ दिया, थर्टी सिक्स यहाँ पर लिख दिया। अब हम इनको ऐड कर देंगे one, eight plus six fourteen, four one carry, four five, five plus three eight. हमारे पास आंसर क्या आ गया, ट्वेंटी नाइन Square का एट फोर वन।
मुझे उम्मीद है कि आपको ये ट्रिक भी यूज़फुल लगी होगी। अगर आपको हमारी ट्रिक यूज़फुल लगी है तो हमारे चैनल को Subscribe करें, लाइक करें और अपने दोस्तों का साथ Share करें ताकि वह भी इन्हें सीख सकें, क्योंकि सीखेगा India बढ़ेगा India. Bye for now, thanks for watching.